यूपी के बलिया में सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के मुखिया ओम प्रकाश राजभर की सावधान यात्रा शुक्रवार को रतसट कला में पहुंची। यहां सुबह सपा अध्यक्ष ने एक जनसभा की। वहीं ओम प्रकाश राजभर ने मीडिया के सवालों के जवाब में कहा कि हम जनता को सावधान कर रहे हैं कि अपने हक के लिए लड़ो। हम जनता से समझौता करेंगे। दो हज़ार बाईस के चुनाव में हम दो सीटों से लड़ेंगे। दो हज़ार चौबीस के चुनाव में हम दो सीटों पर यहां और दो सीटें वहां से लड़ेंगे। जैसे यूपी में हमारी आबादी है, वैसे बिहार में भी हमारी आबादी है। वहीं सुबह सपा सुप्रीमो ने योगी सरकार के मंत्री पर चुटकी लेते हुए कहा कि वह अभी बच्चा है और राजनीति में कच्चा है, अभी उसको राजनीति सीखनी पड़ेगी। अभी सपा में था तो कुछ सीखा, अमर सिंह के साथ था तो कुछ सीखा, अब यहाँ आकर सब सीख रहा है। यही नहीं, ओम प्रकाश राजभर ने बीजेपी को आड़े हाथों लेते हुए यहाँ तक कह दिया कि प्रदेश और देश का इतिहास रहा है कि आज भी बीजेपी अकेले सरकार बनाने की हैसियत में नहीं है। पचास दलों को मिलाकर सरकार है, यूपी में तीन दलों को मिलाकर सरकार है। ओम प्रकाश राजभर ने कहा कि चुनाव के समय गठबंधन होते हैं, सरकार बन गई तो गठबंधन चलता है और नहीं बनी तो गठबंधन खत्म। राजभर ने कांग्रेस पर हमला बोलते हुए कहा कि यूपी में कांग्रेस का वोटर नहीं बचा है, जो था वो बसपा, सपा और बीजेपी के साथ चला गया है और जो कुछ बचे हैं कांग्रेस पार्टी उसी पर जोर लगा रही है। वहीं कांग्रेस नेता व पूर्व गृह मंत्री शिवराज पाटिल द्वारा गीता में श्री कृष्ण द्वारा अर्जुन को जिहाद का पाठ पढ़ाए जाने के बयान के सवाल पर सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर ने कहा कि चालीस साल देश में जब कांग्रेस की सरकार थी तब नहीं बताया कि पढ़ाया था, अब सरकार चली गई। आप देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में दो एम एल ए बचे हैं, वो जो मर्जी वो बोले, जनता सुनने को तैयार नहीं है।